नमस्कार मैं डॉक्टर श्राद्धा वसर्ष्ट आपका सबकी शिक्षा में बेहत स्वागत करती हूँ आज मैं आपको जवाब देने जा रहे हैं पांच बहुत ही महत्वपूर्ण सवालों का जो की संबंदित है 2020-21 स्कूल ओफ एक्सिलेंस दाखिला से पहला सवाल फॉर्म कब से निकल रहे हैं तो हमारे सामने है स्कूल ओफ एक्सिलेंस की नोटिफिकेशन यानि की शिक्षा विभाग के द्वारा जारी के गई स्कूल ओफ एक्सिलेंस की अधिसूचना form कब से निकल रहे हैं हम आपको इस notification में ही बताएंगे दिखाएंगे देखिए ध्यान से देखिए registration यानि की पंजी करण 2 March 2020 सोमवार से 13 March 2020 शुक्रवार सुबह 9 बजे से दुपहर 12 बजे तक मैं एक बार फिर से बताना चाहूंगी 2 March से 13 March तक सुबह 9 से 12 बजे तक इसका मतलब यह है कि अगर आप 9 से 12 बजे के बीच में जाएंगे तो आप form ले भी सकते हैं जमा भी करवा सकते हैं लेकिन 12 बजे के बाद या 9 बजे से पहले अगर आप जाएंगे तो आपको form जमा करवाने की या form को स्कूल से free of cost मुफ्त में लेने का मौका नहीं मिल पाएगा इसलिए तैश शुदा समय पर ही जाएं जो की है सुबह 9 से 12 बजे registration है यानि की पंजी करण यानि की form भरने की तारीके है 2 मार्च 2020 से 13 मार्च 2020 अगला सवाल है कि किन कक्षाओं में दाखिला होगा यह भी मैं आपको बताती हूँ नर्सरी क्लास में सभी स्कूल ओफ एक्सिलेंस में दाखिला होगा स्कूल ओफ एक्सिलेंस जैसे कि आप सभी जानते हैं कुल 5 स्कूल ओफ एक्सिलेंस है दिल्ली में जो की है स्कूल ओफ एक्सिलेंस खिचडिपुर स्कूल ओफ एक्सिलेंस रोहिनी School of Excellence Qalkaji, School of Excellence Madanpur-Khader, School of Excellence Dwaraka तो इन सभी School of Excellence में Nursery Class में दाखिला होगा हर School में Nursery Class की 3 सेक्षन है और हर सेक्षन में 25 बच्चे है अलगर कि हर School of Excellence में 75 seats पर दाखिला होगा हर School of Excellence में 75 seats पर दाखिला होगा साथ ही साथ केजी कक्षा पहली कक्षा दूसरी और कक्षा तीसरी में जिस भी स्कूल ऑफ एक्सिलेंस में जितनी जितनी सीट खाली है उन पर भी दाखिला होगा 75 seats nursery का क्षा वह तो हर school of excellence पे उन पर दाखिला तो होई गाई होगा लेकिन nursery के बाद जो kg आती है kg पहली दूसरी और तीसरी में जिस भी school में जितनी seats खाली है वह school उतनी seats पे दाखिला देगा अगला सवाल है कि form कहां से मिलेंगे क्योंकि school of excellence के form offline माध्यम से भरे जाते है इसलिए जिस भी school में आप अपने बच्चे का दाखिला करवाना चाहते है उसी school से आपको form मिलेंगे या फिर आप हमारे द्वारा एक हम इस notification यानि अधिसूचना का link भी description में share कर देंगे आप उसे भी उसका भी आप print out निकाल सकते हैं तो उस print out में भी form होगा या फिर आप नजली की school of excellence में जाएं जिसमें आप अपने बच्चे के दाखिला करवाना चाहते हैं तो इसका जवाब है जी हाँ EWSDG और Children with Special Needs Category का दाखिला बिलकुल हो सकता है जैसा की right to education यानि की शिक्षा का अधिकार कहता है जितनी भी seats school में होंगी उसका 25 प्रतीशत उन बच्चों के लिए अरक्षित होगा जो RTE के तहट आते हैं तो इस नकूलों में भी EWSDG और Children with Special Needs Category के तहट बच्चों का दाखिला होगा कुल जितनी भी seats होंगी उसका 25 प्रतीशत इन बच्चों के लिए अरक्षित होगा आखरी सवाल General Category का दाखिला कैसे होगा देखे General Category का दाखिला भी वैसे ही होगा जैसे बाकी Category का है General Category के दाखिले के वाले बच्चों को भी स्कूल जाना होगा पॉम को भरने होगा जरूरी कागजात जो होंगे उनकी Self-Tested Photocopy साथ में जोडनी होगी और स्कूल में जमा करवानी होगी बर General Category के दाखिले में बस एक चीज अलग होगी कि General Category के दाखिले में उन बच्चों को सबसे पहले प्रात्मिक्ता दी जाएगी जिनके भाई बहन बड़े भाई बहन अल्रडी स्कूल ओफ एक्सिलेंस में पढ़ रहे हैं ऐसे में जब दाखिला होगा वह बच्चे जिनके बड़े भाई भैन अल्रडी पहले से ही स्कूल ओफ एक्सिलेंस में पढ़ रहे हैं तो 0 से 1 किलो मीटर के डिस्संस में वह जो बच्चे आते हैं जिनके भाई भैन अल्रडी स्कूल ने पढ़ रहे हैं पहले उन्हें काटेगरी के दाखिले का तरीका जनल काटेगरी का दाखिला इस प्रकार से होगा तो यह थी को जानकारी जो स्कूल ओफ एक्सिलेंस दाखिला से संबंदे थी जो हमने सोचा हम आपके लिए लेकर आए फॉर्म कब से निकल रहे हैं आपको पता चल गया है किनका चौँ में द सब्सक्राइब करें अगर आपके मन में है कोई भी दुविदा या कोई भी कन्फूजन या कोई ऐसा सवाल जिसका जवाब आपको अभी तक नहीं मिला है जो की है स्कूल ओफ एक्सिलेंस संबंदे तो कमेंट बॉक्स में वह सवाल जरूर लिखे अब मुझे डॉक्टर श